नमसकार दोस्तों इश्वर सदा भापका भुला करें और आपकी जोल्याँ इश्वर के आशे माद से हवेशा भरी रहे तो दोस्तों आव बात करेंगे कि सपनी में यदि आप नाश पाती अर्थाद पेर देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है देखें जैसा कि आप जानते आंत्रिक शक्तियों के चागरित होने वो अध्यात्मिक शांती प्राप्त होने की ओर भी संकेत करता है। इस तरह के जो सपने होते हैं, वो ये भी बताते हैं, कि व्यक्ति की मालसिक शान्ति हैं तहीरे धीरे बढ़ रही है, यह वो मालसिक खुशी प्राबत कर रहा है, इसले भी फलों के सपने उखास का नाश्पाति के सपने उसमें देख रहा हैं अब यदि astrological अर्धा जोग्षी रूप से बात करूँ तो यह सपना बताता है कि जिसने भी यह सपना देखा है उसकी जिंदगी में खुशी, शान्ती आएगी, उससे कोई अराम मिलेगा या कोई अच्छा समाचार सुनने को मिल सकता है यदि कोई भी व्यक्ती सपने में खुद को आन नाशपाती या दूसरों को नाशपाती खाते भी देखता है तो जो भी समाचार मिलेगा वो अच्छा होगा और जल्दी मिलेगा इसके अलावा यदि आप नाशपाती इखटे कर रहे हैं या पेड से तूटते भी नाशपाती देख रहे हैं तो यह शुब और उन्नती देने वाला सपना होता है इसके अलावा यदि आप देखते हैं कि सपने में आप बाजार जाकर नाशपाती को खरीद रहे हैं तो यह कहीं न कहीं सुखधियात्रा यह किसी बहुत अच्छे समाचार की प्राप्ति की और भी संकेत करता है यदि आप देखते हैं कि आप नाशपाती को पका रहे हैं तो यह आपके विचारों में खुश्यां बढ़ने और आप यह भी कह सकते हैं किसी नवीन विचार के आपके लाइफ में बढ़ने की और भी संकेत करता है इसके अलावा यदि आप सपने में देखते हैं कि आप नाशपाती को धुल रहे हैं, धुल कर खा रहे हैं, तो यह घर में मांगले कार्य मंचा ही किसी कारिक होने की और भी संकेत करता है। नाशपाती को उखते देखना या कच्ची नाशपाती देखना भी शुब उन्हती दायक होता है। या जो भी अच्छा होने वाला है वो घटना जल्द होगी और खास कर वही सपने थी बार-बारा है तो निश्चित रूप से आपको जोच्छी रूप से कुछ संकेत दे रहा है अब जब सड़ाव आपको फल देखते हैं तो सपना बताता है कि कष्ट तो आएगा लेकिन कष्ट नहीं आगार था आप जल्दी उससे मुक्ति पालेंगे तो दोस्तो आशा करती हूँ आपको हमारी आज की दीवी चानकारी पसंद आई होगी ऐसी रोचक जानकारे के लिए कृप्प्य आप हमारी चानल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर अबश्य करें तब तक के लिए दोस्तो नमस्कार